हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है if M parallel to N and angle one equal to कितना दे रखा, 65 डिग्री दे रखा, फाइंड angle 5 and angle 8। भाई हमारे पास ये दो लाइन है, ये हम कहेंगे एन है, ये एन है, ये आपस में पैरेलल है। पैरेलल का मतलब ये कभी आपस में मिलेगी नहीं, इंटरसेक्ट नहीं करेगी, सीधे चल जैसे रेलवे प्लेटफॉर्म होता, रेलवे पटरी होती है। ओके, ये से हमारी है। अब ये हमारी ट्रांसवर्सल जा रही, ओके, इसको हम कहेंगे भाई ये एल ए क्या है, ट्रांसवर्सल लाइन जो दोनों को काट रही है। तो जब हमारी दो लाइन पैरेलल होती है, एक ट्रांसवर्सल दोनों लाइन को काटती हुई जाती है, तो इसमें हमारे बहुत सारे एंगल बनते हैं। अब क्या क्या एंगल बनते हैं, पहला एंग-, पहले हमारे कई एंगल बनते हैं इसमें। तो भाई इसमें बनता हमारा क्रॉसपॉन्डिंग एंगल बनता है, एक तो क्रॉसपॉन्डिंग एंगल, ओके। दूसरा हमारा बनते हैं इसमें vertically opposite angle, vertically opposite angle बनते हैं। तीसरा हमारे इसमें बनते हैं interior alternate interior alternate angle, interior alternate angle. ऐसे हमारा चौथा एक्सटीरियर बनता है भाई, ये इंटीरियर अल्टरनेट है। दूसरा हमारा बनता है एक्सटीरियर अल्टरनेट, इंटीरियर मतलब अंदर, एक्सटीरियर मतलब बाहर, अल्टरनेट। पांचवा हमारा इसमें लीनियर पेयर बनता है। लीनियर पेयर क्या होता है, जब दो एंगल का सम कितना होता है 180, तो लीनियर पेयर। छठवां हमारा इसमें बनता है, क्या बनते हैं हमारे छठे, को इंटीरियर, को इंटीरियर angles. अब हम समझेंगे भाई क्या होते हैं ये को इंटीरियर क्या होते हैं, एक्सटीरियर एंगल क्या होता है, इंटीरियर क्या होता है, वर्टिकल अपोजिट क्या होता है और लीनियर पेयर क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे क्रॉसपॉन्डिंग एंगल के। भाई क्रॉसपॉन्डिंग एंगल इसमें कौन कौन से क्रॉसपॉन्डिंग एंगल, हमने कहा दो लाइन अगर क्या है पैरेलल है, ये ट्रांसवर्सल है, क्रॉसपॉन्डिंग एंगल होता है सेम साइड सेम पोजीशन। अब सेम साइड का मतलब जैसे ये हमारी ट्रांसवर्सल है तो इसके राइट में देखो, ये हमारे राइट में, तो सेम साइड में होंगे और सेम पोजीशन में होंगे। जैसे ये एंगल 1 है, क्या लाइन के ऊपर है, तो इस वाले में देखो एंगल लाइन के ऊपर होना चाहिए। Angle 1 equal to angle 6 हमारा क्या होगा, क्रॉसपॉन्डिंग होगा। तो हम पहले लेते हैं क्रॉसपॉन्डिंग क्या क्या है भाई। तो सबसे पहले हमारा है क्रॉसपॉन्डिंग एंगल, हम देखते हैं इनमें कौन कौन से क्रॉसपॉन्डिंग है, क्रॉसपॉन्डिंग angles. देखो भाई हमने कहा सेम साइड सेम पोजीशन, तो सेम साइड ये है राइट हैंड साइड में है और सेम पोजीशन लाइन के ऊपर है, ये लाइन के ऊपर है, तो हम कह सकते हैं angle 1 and angle 6 आपस में क्या है, क्रॉसपॉन्डिंग एंगल है, इक्वल होते हैं ये, ठीक है। जितना अगर ये 70 होगा तो ये भी 70 होगा, तो ये एक तो ये है। दूस-, दूसरा पेयर हमारा क्या बन रहा है इसमें भाई, एंगल 4, एंगल फोर लाइन के नीचे, तो ये लाइन के नीचे क्या है, एंगल सेवन है। तीसरा इधर की तरफ आ जाओ, लेफ्ट साइड में आ जाओ, सेम पोजीशन सेम साइड, भाई angle two equal to angle five हो जाएगा, एंगल टू इक्वल टू क्या हो जाएगा, एंगल फाइव हो जाएगा, एक पेयर ए बन रहा हमारा, ओके। और angle three equal to angle three equal to angle eight, तो ये हमारे क्या हो गए, क्रॉसपॉन्डिंग angles हैं। ये इक्वल होते हैं भाई, ये सेवेंटी होगा तो ये भी सेवेंटी होगा, ये सेवेंटी होगा तो ये भी सेवेंटी होगा, ओके। तो ये हमारे पेयर ऑफ क्रॉसपॉन्डिंग angles हैं। अब हमने कहा वो वर्टिकली अपोजिट एंगल, वर्टिकली भाई जैसे हमारी एक आर्म ये जा रही, एक ये जा रही, एक यहाँ से ऐसे आ रही, तो इसका वर्टिकली अपोजिट क्या ये हो जाएगा, इसका वर्टिकली क्या ये हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा दूसरा है हमारा वर्टिकली अपोजिट एंगल, कौन कौन से इसमें वर्टिकली अपोजिट एंगल, भाई देखो वर्टिकली मतलब वर्टिकल एंगल वन का एंगल थ्री है, एंगल टू का एंगल फोर है, वर्टिकल इसका वर्टेक्स इधर है अपोजिट, इसका इधर है अपोजिट, तो हम कह सकते हैं एंगल वन और एंगल थ्री आपस में क्या वर्टिकली अपोजिट है, ओके। और दूसरा एंगल टू और एंगल, एंगल टू और एंगल फोर आपस में वर्टिकली अपोजिट है, भाई वन का थ्री है, टू का फोर है। ऐसे इसमें देखो नीचे वाले में भाई क्या हो जाएगा, angle five equal to angle seven और angle six equal to angle eight, ये हमारे हो गए वर्टिकली अपोजिट एंगल, ओके। अब हमने कहा इंटीरियर अल्टरनेट, इंटीरियर मतलब अंदर, इन दोनों लाइन के अंदर, अल्टरनेट में अपोजिट में, भाई यहाँ पे लिख रहा मैं interior alternate angle, interior alternate, देखो इंटीरियर इन दोनों लाइन के अंदर है और अल्टरनेट अपोजिट में, तो थ्री का अपोजिट सिक्स है, तो एंगल थ्री का अपोजिट क्या हो जाएगा, एंगल सिक्स, और एंगल फोर का देखो फाइव है, तो एंगल फोर का एंगल फाइव, ये हमारा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो गए। भाई अल्टरनेट इंटीरियर में अंदर, अल्टरनेट में एक दूसरे का अपोजिट में, इसका अपोजिट में ये, इसके ये है, अल्टरनेट, अल्टरनेट में, अपोजिट में नहीं कहेंगे हम, अल्टरनेट में, ओके। अब हमारा एक्सटीरियर आता भाई, एक्सटीरियर, एक्सटीरियर अल्टरनेट, एक्सटीरियर मतलब लाइन से बाहर, भाई इधर का इधर हो जाएगा, इधर का इधर हो जाएगा, तो एंगल वन और एंगल एट हो जाएगा, और दूसरा एंगल टू और एंगल यहाँ टू है, अल्टरनेट ये है, एंगल सेवन ये बाहर है भाई, इंटीरियर लाइन के अंदर, एक्सटीरियर लाइन से बाहर, ओके। तो ये हमारे क्या हो गए, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल और एक्सटीरियर इंटीरियर एंगल। अब भाई लीनियर पेयर क्या होता है, लीनियर पेयर भाई आप लाइन, अब हमारा है चौथे में हम बात करेंगे लीनियर पेयर।
तो लीनियर पेयर हमारा होता है जब दो एंगल का सम कितना होता है 180। जैसे हमारा लीनियर पेयर एक ही बन रहा भाई, इन दोनों एक एंगल ये एक है, तो ये linear pair angle five plus angle six, angle six plus eight, angle eight plus seven, angle seven plus six, ये हमारे लीनियर पेयर भाई। इसको आप लीनियर पेयर कह सकते हैं, इसको लीनियर पेयर कह सकते हैं, इसको एस एम ए कह सकते हैं, इसको कैसे भी, यहाँ वन और फोर हो सकता, थ्री और फोर हो सकता, थ्री और टू हो सकता, वन और टू हो सकता है। ओके, तो ये हमारे लीनियर पेयर्स हैं। और को इंटीरियर भाई, को इंटीरियर इंपॉर्टेंट है। को इंटीरियर कौन, same side of the transversal, transversal ये same side of the transversal sum is 180, ठीक है। तो एक एंगल फोर एंगल सिक्स, भाई ये हमारे क्या है, ये एंगल फोर और सिक्स क्या है, को इंटीरियर एंगल है, इनका सम 180 आना चाहिए भाई। Same side of the transversal, four और सिक्स क्या है हमारे को इंटीरियर होता है, इनका सम कितना होता है 180 होता है। तो हम इसको, ठीक है, हम को इंटीरियर देख रहे हैं, को इंटीरियर, इंटीरियर एंगल भाई angle four and angle six, इनका सम होना चाहिए 180। तो ये हमारे क्या होते हैं, को इंटीरियर एंगल होते हैं भाई, फोर और सिक्स और थ्री और फाइव। ओके, और angle three plus angle five, ये हमारे क्या होंगे 180 होंगे, और इनका सम कितना आएगा 180 आएगा। ये हमारे क्या होते हैं को इंटीरियर एंगल, इनका मतलब है same side on the transversal is 180। Okay, sum is 180। आया समझ?